तो फ्रेंड यहाँ पे देखो हमने लिख रखा है rectangle duct straight piece how many type, मतलब कितने प्रकार के होते हैं। होता है एल शेप में, दूसरा होता है यू शेप में, और एक होता है सिंगल वन पार्ट में, और एक होता है फोर पार्ट में, ठीक है। फोर शेप में, ये फोर शेप में है, और ये जो है ये वन पार्ट सिंगल पार्ट में है, ये you type में, ये एल में है। तो हम यहाँ पे अभी मार्किंग करेंगे उसका कि, और लेंथ है जो हमने रखा है सौ एम एम, लेंथ से तो कुछ लेना देना नहीं है, सिर्फ यहाँ पे मैं एक इसके लिए बता रहा हूँ कि स्ट्रेट पीस जो है बहुत तरीके से होता है। तो यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे लेंथ का, ठीक है, ये लेंथ हुआ। तो साइज देखो हमारा पचास एम एम बाई पचास है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे कि अब जब जी आई सीट पे काटोगे तो वहाँ पे प्लस करना है। यहाँ पे मैं सिर्फ पचास एम एम ले रहा हूँ, पचास एम एम का एक मार्किंग लिया और पचास एम एम का लिया, ठीक है। उसका दूसरा साइज भी है, वो है मेरा पचास, तो यहाँ पे क्या करेंगे पचास करेंगे एम एम, मैं एम एम में बनाता हूँ, ठीक है। अगर आप जी आई सीट में कटिंग करोगे तो ये साइड में पच्चीस एम एम कोर के लिए, ये साइड में सात एम एम प्लस कर लेना, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम एल सी वाला मार्किंग करेंगे, उसके बाद करेंगे। तो ये हमारा लेंथ का मार्किंग है, और ये वाला जो है ये पूरा मार्किंग नहीं करना है, थोड़ा सा करना है इधर और थोड़ा सा करना है इधर, ठीक है। तो ये देखो ये हो गया पचास एम एम, ये भी पचास एम एम, और ये लेंथ हो गया सौ एम एम, इधर तो है ये है पचास, लिखने की ज़रूरत नहीं। तो ये हो गया एल शेप में, जब इसको आप कटिंग करोगे तो ये एल शेप में हो जाएगा, ठीक है। ये, ये काटना है और इसका एक सेम पार्ट काटोगे तो एक पीस बन जाएगा, ठीक है। ये हो गया एल शेप में। अब हम आपको दिखाएंगे कि यू शेप में किस तरह से कटिंग किया जाता है। तो यू शेप में क्या करना है, देखो अगर आपको सिंगल लेना है तो सिंगल लेके या डबल लेके, तो यहाँ पे हम पचास ले रहे हैं सिर्फ सिंगल, पचास पहला साइज, दूसरा है वो भी पचास है मतलब सौ हो गया, तीसरा है वो भी डेढ़ सौ हो गया टोटल, मतलब क्योंकि यहाँ पे मैं सिंगल डबल इसमें कुछ नहीं ले रहा हूँ। जब आप जी आई सीट में काटोगे वहाँ पे आपको लेना पड़ेगा। तो इस तरह से अगर इस यू शेप में काटना है तो इस तरह से कटेगा, ठीक है। और इसका लेंथ है जो है वो लेंथ है तो सौ ही एम एम है मार्किंग, ठीक है। तो यू शेप में है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये पॉइंट पे रख के ये पॉइंट पे इधर नोच कटिंग करना होता है तो थोड़ा सा इधर मार्किंग करेंगे और थोड़ा इधर करेंगे, सेम उसी तरह से यहाँ पे करेंगे और यहाँ पे करेंगे और इसको करेंगे यहाँ पे पूरा मार्किंग, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पचास एम एम, ये भी पचास, ये भी पचास, और ये लेंथ हो गया सौ। तो ये हो गया यू शेप में। अगर आपको मतलब हमने सौ लिया है, फलांजे विलांजे रहेगा तो उसके लिए एक्सटेंशन कर लेना है आपको, प्लस कर लेना है। और यहाँ पे कोर के लिए जितना भी बढ़ाना हो दोनों साइड में बढ़ा सकते हो। तो ये हो गया, ये हो गया एल टाइप, और ये हो गया यू टाइप. जब ये रेडी होगा तो इस तरह का हो जाएगा। ये हो गया पचास, ये हो गया पचास, ये हो गया पचास, मतलब ऐसा हो जाएगा। मतलब ये पचास, ये भी पचास, ये भी पचास। और ये काटने के बाद फिर आपको इसके ऊपर का एक पार्ट काटना पड़ेगा, मतलब ये बीच वाला साइज जो भी रहे इसी हिसाब से। फिर आप उसमें जो है सिंगल आएगा या डबल जो भी रखना हो अपने हिसाब से। यू शेप में इस तरह कटिंग करोगे तो एक पार्ट काटना पड़ेगा। तो ये हो गया यू शेप, ये हो गया एल टाइप। एल टाइप में मतलब कि ऐसा हो गया, ये समझ लो कि ये पचास हो गया, ये भी पचास हो गया, ठीक है। इस तरह से एल टाइप होता है, इस तरह यू टाइप होता है। उसका दूसरा अभी देखो यहाँ पे है वन पार्ट। वन पार्ट में क्या होता है कि अगर आपका साइज बड़ा है तो आपको वहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि समझ लेते हैं कि ये हमारा पचास एम एम है, तो इसको हम अगर यहाँ पे मैच कर देते हैं, अगर इसको हम समझ के चलते कि ये हमारा जो है वन पार्ट में काटना है, तो ये समझ लो सिर्फ पचास एम एम है और ये लेंथ हो गया सौ एम एम, तो ये ये पचास एम एम आया, इसको इंटू फोर कर देंगे, ठीक है। मतलब चार पार्ट काटना पड़ेगा। एक पार्ट काटोगे तो उसमें सिंगल लेना है या डबल, तो अगर एक पार्ट काट के आप सिंगल लेते हो तो उसी तरह का एक पार्ट और काटना है सिंगल का, सेम पार्ट काटोगे तो उसमें जो है आपका डबल बनेगा, मतलब इस तरह का चार पार्ट कटेगा। तो पहला ये हो गया एल टाइप, दूसरा ये हो गया यू टाइप, और ये हो गया एक ये टाइप, ठीक है। उसके बाद बचता है फोर, चार पार्ट। चार पार्ट में क्या होता है देखो कि समझ लो साइज हमारा पचास है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि पचास लेंगे, फिर सौ लेंगे, फिर पचास लेंगे, फिर सौ लेंगे, ठीक है। उसी तरह से पचास, सौ, फिर पचास, मतलब टोटल जो है चार मार्किंग करना होता है। ये हो गया लेंथ है। उसके बाद यहाँ पे जो है हमारा साइज आया है ये वाला, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। मैं पूरा पूरा मार्किंग कर दिया हूँ। आप जब सीट पे कटिंग करोगे तो आपको छोटा सा मार्किंग करना है, क्योंकि यहाँ पे जो है इस तरह का नोच आता है दोनों साइड में, देखना आप जब कटिंग करोगे इस तरह बेंडिंग करने के लिए इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया फिफ्टी एम एम, ये भी फिफ्टी, ये भी फिफ्टी, ये भी फिफ्टी, ये लेंथ जो भी रखना हो अपने हिसाब से रख लेना, मैंने ऐसे रखा है। और इधर जो है आपको कोर के लिए जो रखना हो जिस हिसाब से आपको, कभी कभी लॉक फर्मा में तीस एम एम का कोर आता है, कभी पच्चीस का, लेकिन हाथ पे जो मारा जाता है चौबीस गेज में, उसमें पच्चीस एम एम का कोर बेहतर रहता है। और अगर बाईस गेज है या बीस गेज है तो उसमें तीस एम एम का कोर लिया जाता है, क्योंकि जब वो मोड़ाई होता है ना तो उसमें थोड़ा सा पतरा ज़्यादा लेता है। तो जिस हिसाब से आपके पास लॉक फर्मा हो या हाथ पर बना हो उस हिसाब से यहाँ पे आप उसमें प्लस कर लेना है। ट्वेंटी फाइव है ट्वेंटी फाइव, थर्टी है थर्टी, थर्टी फाइव। ये साइड में जो है वो पाँच एम एम से लेके सात एम एम और नौ एम एम तक का सिंगल मशीन में जो आता है लास्ट नौ एम एम तक का हमने मतलब निकाला है। ये सोलह गेज तक का बात कर रहा हूँ मैं। उसके बाद जो आता है तो बड़ा आता रहता है। तो अभी तो मशीन में ज़्यादातर कोर निकलता है तो इस तरह से चार चार शेप में ये हो गया। तो इस तरह से ये स्ट्रेट पीस जो है चार तरीके से बनाया जाता है। तो ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर। ये सिंगल पार्ट है, इसका चार काटना है, इसमें एल में दो पार्ट काटना पड़ता है। इसमें जो है, इसमें भी तीन पार्ट और एक मार्किंग करना ही पड़ता है, इसमें अच्छा होता है। तो ये कभी कभी होता क्या है कि सीट के अकॉर्डिंग किया जाता है कि सीट स्क्रैप ना हो, उसमें उस हिसाब से इसको बैलेंस किया जाता है। जिस हिसाब से भी मतलब समझ लो कि अगर इतना का सीट है, किस हिसाब से साइज़ बैठाएँगे कि स्क्रैप नहीं जाएगा तो ये अपने ऊपर रहता है। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपको अच्छे समझाया हूँ। अगर कुछ भी डाउट हो कमेंट करो और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हम मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। Thank you.